Hello guys, welcome back guys. यहाँ पर जो है फाइनली पोको, Xiaomi, Redmi का जो है Android 13 का डिवाइस लिस्ट आ चुका है। तो आपको अगर जानना है कि आपका डिवाइस इसके अंदर है कि नहीं तो वीडियो को पूरा देखना होगा, और अगर आप चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना, TELEGRAM को ज्वाइन नहीं किया तो उसे भी ज्वाइन कर लेना। अब यहाँ पर आप लोगों में से काफ़ी लोग सोच रहे होंगे यहाँ पर जो एंड्रॉइड 12 जो है फाइनल रोल आउट अभी तक नहीं हुआ है, लेकिन जो है एंड्रॉइड 13 का जो लिस्ट है वो Xiaomi ने रिलीज़ कर दिया है। तो भाई यहाँ पर जो लिस्ट मैं आपसे शेयर कर देता हूँ। तो एंड्रॉइड 12 भी जो काफ़ी जल्दी आने वाला है इंडिया के अंदर, और काफ़ी सारे फ़ोन्स के अंदर जो है आ भी चुका है एंड्रॉइड जो है 12। तो चलिए मैं आपको एंड्रॉइड 13 का जो लिस्ट है उसे शेयर करता हूँ। यहाँ पर जो है मैंने लिस्ट को ओपन कर दिया। यहाँ पर Redmi and Xiaomi आपको लिखा हुआ देखने को मिलेगा Android 13 device list. यहाँ पर आपको सबसे पहला डिवाइस देखने को मिलता है Mi 10s, Mi 11 Pro, Mi 11 Ultra और यहाँ पर जो है Mi 11i। और यहाँ पर आपको हाइपर चार्ज भी देखने को मिलता है Xiaomi 11T, और इसके बाद Pro भी देखने को मिलता है Xiaomi 12 Pro Lite और Mi 11 Lite 4G 5G LE Lite NE 5G, Xiaomi Mix 4, Mix 5, Mix 5 Pro भी देखने को मिलता है, Xiaomi Mix Fold भी देखने को मिलता है, Xiaomi Civi भी देखने को मिलता है। इसके अलावा यहाँ पर आपको Redmi series की बात करें तो यहाँ पर Redmi 10, Redmi 10 Prime, Redmi और जो Prime 2022 का मॉडल जितने भी मॉडल्स हैं। इसके अलावा यहाँ पर Redmi Note 10, Redmi Note 10s, Redmi Note 10 Pro, Redmi Note 10 Pro Max और Pro Max Pro 5G। इसके अलावा यहाँ पर Redmi Note 10T, Redmi Note 10 5G, Redmi Note 10 11 NFC, यहाँ पर 11s Pro 4G Pro 5G, उसके बाद Redmi Note 11 Pro और Pro Plus देखने को भी मिलता है। यहाँ पर जो है Redmi Note 10 11T, 11 5G 4G दोनों फ़ोन है। यहाँ पर K40, K40 Pro, K40 Pro Plus और K40 Pro Plus gaming भी देखने को मिलता है, K50 भी देखने को मिलता है आपको Redmi का, और Redmi K50 Pro gaming और गेमिंग लाइट भी देखने को मिलता है। इसके अलावा गाइस नीचे आपको देखने को मिलता है Redmi K30 Pro और जूम एडिशन देखने को मिलता है, K30s Ultra, Poco F2 Pro, Mi 10, Mi 10 Pro, Mi 11 Ultra, Redmi Note 8 2021 भी है इसके अंदर जो आपको देखने को मिलता है। इसके अलावा बात करेगा इस पोको के डिवाइसेस की और जिनको अपडेट देखने को नहीं मिलेगा। पहले पोको के डिवाइसेस की बात करते हैं। यहाँ पर Poco F3 GT, Poco X3 GT, Poco X4 Pro 5G, Poco F4 Pro 5 5G और Poco M3 Pro 5G देखने को मिलता है। इसके अंदर आपको Poco M4 Pro 5G और M4 Pro 4G। यहाँ पर जो जिनको अपडेट देखने को नहीं मिलेगा इस यहाँ पर जो है Poco C4 देखने को मिलता है, Redmi 10A, Redmi 10C, Redmi 9 Prime, 9T जो कि 9 पावर है, और उसके बाद जो Redmi Note 9S जो कि Note 9 Pro है। इसके अलावा इस यहाँ पर जो आपको देखने को मिलता है Redmi Note 9 Pro Max जिनको अपडेट देखने को नहीं मिलेगा Android 13 का। इसके अलावा गाइस यहाँ पर Redmi Note 9 Pro 5G जिसको अपडेट नहीं मिलेगा। यहाँ पर K30 जो है आपको 4G देखने को मिलता है, 5G Ultra, K30i 5G racing यहाँ पर देखने को मिलता है। यहाँ पर Poco X3 उसके बाद NFC देखने को मिलता है, Poco X2, M2 और Poco M2 Pro इसके अंदर आपको देखने को मिलता है। यहाँ पर जो आपको Mi 10T, Mi 10T Lite, Mi 10 Lite आपको इसके अंदर देखने को मिलता है, जिसको गाइस जो है Android 13 का जो अपडेट वो देखने को नहीं मिलेगा फ्यूचर में। और यहाँ पर पोको M2 Pro भी है, इसको एंड्रॉयड 12 का जो अपडेट वो मिलने वाला है कुछ दिनों के अंदर। यहाँ पर अगर Xiaomi ने कुछ बोला, यहाँ पर आप देख सकते हो budget Redmi series usually get one major update. तो यहाँ पर जो है अगर कोई बजट डिवाइस है उसके अंदर जो है हमें एक एंड्रॉयड अपडेट देखने को मिलता है, और कोई मिड रेंज फ़ोन है उसके अंदर जो है हमें दो एंड्रॉयड वर्जन जो है देखने को मिलता है। जैसे कि हमारा पोको M2 Pro एक मिड रेंज डिवाइस है, इसके अंदर जो है एंड्रॉयड 11 का अपडेट मिला, उसके बाद जो हमें एंड्रॉयड 12 का जो अपडेट वो देखने को मिलने वाला है। और जो एंड्रॉयड 13 का अपडेट है वो देखने को नहीं मिलेगा। जो फ्लैगशिप सीरीज होते हैं गाइस उसके अंदर जो हमें तीन एंड्रॉयड अपडेट्स देखने को मिलते हैं, लेकिन जो मिड रेंज फोन्स होते हैं उनके लिए जो हमें दो एंड्रॉयड अपडेट देखने को मिलते हैं। और जो लो बजट डिवाइस होता है उसके अंदर जो हमें एक एंड्रॉयड अपडेट देखने को मिलता है। तो यहाँ पर जो कुछ इस तरह से जो सिस्टम है एंड्रॉयड अपडेट का। तो भाई यहाँ पर जो है पोको M2 को नेक्स्ट कोई भी एंड्रॉयड का अपडेट देखने को नहीं मिले, लेकिन एंड्रॉयड 12 के बाद जो कुछ मेजर अपडेट्स देखने को मिलेंगे पोको M2 Pro, यानी कि जो भी मिड रेंज डिवाइस है इसके अंदर। और भाई यहाँ पर जो है इनके लिए अपडेट बंद कर दिया जाएगा, उसके बाद आप कस्टम रोम वगैरह इंस्टॉल करके यूज़ कर सकते हो। तो गाइस यही था वीडियो। अगर आपको वीडियो पसंद है इस वीडियो को लाइक करना, TELEGRAM को ज्वाइन नहीं किया तो उसे भी ज्वाइन कर लेना। गाइस मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में।